आपका नीट का एक्जाम बहुत पास आ गया है और इस टाइम पे सबसे में इंपॉर्टन चीज होती है कि लास्ट मुमेंट पे जब हमारे पास एक या दो मन्त पच जाता है तो हम स्ट्राटेजी क्या रहेती है हमारी उसको मार्क्स को अचीव करने की पहले मैं आपको नीट में बता दूं कि आपकी जो बायोलजी होती है वो 360 मार्क्स को होल्ड करके रखती है ठीक है आपका physics जाने की मार्क्स का chemistry वनेकी मार्क्स और biology आपकी 360 मार्क्स की होती है ठीक है तो सबसे ज़्यादा ध्यान इसी चीज़ पर देना चाहिए बाकी जो स्कोर आने पे वो फिर रैंक लाने में help करते हैं आपका ठीक है तो 360 मार्क्स की आपकी biology है तो इसको strategy क्या है इसको follow करने की कि हम एक या दो महीने में किस तरह से हम अपना पूरा स्लेवर्स रिवाइस भी कर लें और अमें ज्यादा ताहिं देना लगे तो सबसे पहले मापको यह बता दूं कि आपकी ख्लास 6 के अंदर आपको पता है कितने चाप्टर जैंए यहां पर आपके 22 चाप्टर आपकी क्लास 11 की biology की बुक के अंदर राइट और क्लास 12 की जो biology यह उसके अंदर है आपके पास है तो टोटल चाप्टर जैंए आपके हापे 16 चाप्टर इंद ख्लास 12 biology बुक क्यों राइट टोटल यानि के कितने आजाते हैं आपके 38 टोटल चाप्टर जाजाते हैं आपको यह पता है कि 360 मार्क्स में से जो 80 परसेंट पेपर होता है जो 80 परसेंट कोशिंज होते हैं वो डारेंग्ली उठाय जाते हैं आपके 一lais hier बोक से बिल्कुल डारेंट होते हैं छो थोड़ा गूमा ऋसकते हैं तो थोड़े 7 परसेंट याता है 15 questions फिर भी ऐसे होंगे जो थोड़ा सा link करके दियोंगे एक दूसरे chapters को लेकिन 80% questions ऐसे होते हैं जो directly from the NCRT line आपको डालके दे देते हैं तो उसके लिए आप क्या करोगे last moment पे आपको पूरी NCRT 38 chapters है suppose अभी भी आपके पास कितना months है आपके पास एक महीना पूरा दो महीने बाकी है तो उस टाइम पर भी आप कैसे करोगे एक chapter को read करने में thoroughly read करने में जादा से जादा एक घंटा लगता है चलो maximum हुने 2 hours मान लिए तीक है maximum है वैसे 1 hour भी maximum है आप पूरे साल तक अभी तक पढ़ते आए हुए NCRT तो अब यह last revision है तो आपको बहुत कम टाइम लगेगा दुबारा revise करने में तो एक chapter जो है line to line यानि कि आपको हर एक chapter की line पता होने चीए किस page पे थी किस chapter में थी किस paragraph में थी क्या word लिखा हुआ है इस तरह से आपकी NCRT पूरी तरह से तयार होनी चाहिए और वो reading करने से ही आएगी और लास्ट में उस chapter से related previous year के questions करने आपको बस तो आपको idea लग जाएगा कि maximum questions आपकी बिल्कुल NCRT से ही निकाले गए हैं मैं एक और वीडियो बना दूंगी आपके लिए कि जो do or die वाला जो syllabus होता है ना कि यह particular topics कुछ ऐसे हैं फेवरेट हैं नीट के कि यहां से questions जरूर बनाते ही बनाते हैं हर साल ठीक है तो next video भी मैं अपलोड कर दूंगी यहां पर जिसमें do or die वाला syllabus होगा कि आप सिफ इनको जादा ध्यान डे आपको पढ़ना है NCRT से थरली कुछ चाप्टर्स तो बहुत छोटे हैं जो बहुत जल्दी कवर आप हो जाएंगे आपके या फिर आपको बहुत अच्छी तरह से पहले से भी आते होंगे तो एक चाप्टर को एक दिन में करिए NCRT रीड करना इनाफ होगा जितने भी टॉपर्स रहे हैं मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही सजेस्ट करती हूँ लास्ट मूवमेंट पे कि आप सिर्फ NCRT की ही रीडिंग कीजिए बायालोजी को और कहीं से हाथ लगाने की जरुरत ही नहीं है टॉपर्स भी बोलते हैं आपके वो भी यही सजेस्ट देते हैं अपने इंटर्वियू में कि लास्ट मूवमेंट पे आप सिर्फ NCRT रीड करो और थूआउट दा इयर भी आपको सिर्फ NCRT पर ही जादा फोकस रहना चाहिए कोई बुक बेटर नहीं है NCRT के आलगा अच्छी तरह से प्रैक्टिस करेए आप सब लोग बहुत अच्छा करोगे बाबाए